हेलो बच्चों, यहाँ पर आज हम करेंगे act 2 scene 1 और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट है बच्चों, यहाँ पे mcq क्वेश्चन तो हम करेंगे लाइन बाय लाइन बिल्कुल करेंगे, लेकिन उससे भी ज़्यादा आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है कि बच्चों यहाँ पे हम mcq के साथ साथ क्या करेंगे कि चैप्टर जो हमारा act 2 scene 1 है उसके पूरी समरी को अच्छी तरह से समझ भी लेंगे, क्योंकि मेरा मकसद mcq क्वेश्चन कराना नहीं है, बल्कि mcq क्वेश्चन के जरिए आपको पूरे, पूरे सीन यानी कि एक्ट को समझाना भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जैसे कि आपका आ गया है कि from which place act 2 scene 1 is related to. तो जो act 2 scene 1 है वो कौन से प्लेस से रिलेटेड है? ए ऑप्शन है Rome Brutus orchard, B Caesar's house, C Rome a street, D a public place. तो देखिए ये आपने पढ़ रखा होगा, मैंने आपको टाइम दिया है, आप टाइम के अकॉर्डिंग इसका आंसर दे सकते हैं। तो आपने पढ़ रखा होगा। तो ये बच्चों यहाँ पे जो act 2 scene 1 की स्टार्टिंग हुई है वो ब्रूटस ऑर्चार्ड्स में है। इसका मतलब ब्रूटस इस समय अपने बाग में यानी कि ऑर्चार्ड्स में टहल रहा है, बगीचे में है। और क्यों है बच्चों यहाँ पे? क्योंकि इससे पहले कि यहाँ पे ये कहानी थी कि जो कैसियस था वो उसने ब्रूटस को Julius caesar के खिलाफ भड़का दिया कि Julius caesar अगर राजा बन जाता है तो आने वाले समय में प्रजा का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा और वो जो कि हितकर नहीं है। तो उसकी चिंता में वो रात भर जाग रहा है और जाग, जागते समय अपने बाग में क्या कर रहा है, टहल रहा है। चलिए नेक्स्ट आगे पूछा जा रहा है कि who is Lucius, Lucius कौन है? तो देखिए लूसियस ब्रूटस फ्रेंड है, ब्रूटस सर्वेंट है, ब्रूटस फैमिली मेंबर है, या नन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं है। तो यहाँ पे आपके अकॉर्डिंग क्या हो सकता है यहाँ पे? तो ये आपका जो आंसर है वो है आपका यहाँ पे ब्रूटस कौन है, ओ सॉरी लूसियस कौन है, ब्रूटस सर्वेंट, ब्रूटस का सर्वेंट मीन्स नौकर है। What is the mean of give guess and who say this. यहाँ पे जो वर्ड आया हुआ है गिव गैस, इसका क्या मतलब है और ये किस किसके लिए कहा जाए, मतलब किसने इस बात का यूज, इस वर्ड का यूज करा। Help me to guess Lucius ने कहा है, मेक अ गैस लूसियस ने कहा है, मेक अ गैस ब्रूटस ने कहा है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप पहले अपने अकॉर्डिंग सोच लीजिए कि कौन सा आंसर पॉसिबल हो सकता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है मेक अ गैस। इसका मतलब गिव गैस का मतलब है कि खुद से अनुमान लगाना, और यहाँ पे ये कौन अनुमान लगा रहा है, ब्रूटस। ब्रूटस जो कि रात भर नहीं सोया है, वो रात भर जाग रहा है और जागते समय ये तारों को देखते हुए अनुमान लगा रहा है कि अभी सुबह होने में कितनी देर बाकी है।
Who is awake so late? तो ये मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में ही इसको आंसर शायद दे दिया है, तो आप समझ ही गए होंगे कि कौन इस समय इतनी रात को जाग रहा है। तो आपका जो आंसर है, मैं समझ गया कि आपने जो आंसर सोचा है वही सही है, बिल्कुल सही सोचा आपने, ब्रूटस। तो इतनी रात को कौन जाग रहा है? तो कौन जाग रहा है? ब्रूटस जाग रहा है। क्यों जाग रहा है? क्योंकि कैसियस ने उसके कान भर दिए और उसको देश के प्रति चिंता हो रही है कि अगर वो Julius Caesar राजा बन गया तो दिक्कत होगी। जबकि आपको ये भी पता है कि Julius Caesar ब्रूटस का बहुत अच्छा फ्रेंड भी है। टेपर मीन्स, टेपर का क्या मतलब है? टेपर बोलते हैं match box, tape roll, candle या फिर कोई नहीं इनमें से। तो टेपर का मतलब क्या बताया गया है यहाँ पर, जल्दी से 1 2 3 4 एंड 5। तो ये आपको टेपर का मतलब बताया है कैंडल, टेपर बोलते हैं मोमबत्ती को। Who ask for taper and from whom, कौन टेपर को माँगता है और किससे मंगवाता है? कौन टेपर चाहता है कि मोमबत्ती को लेके आओ और किससे ये बात कही जा रही है? तो वो कौन है? Caesar to Casca, Caesar to Brutus, Lucius to Brutus या फिर इनमें से, या फिर ब्रूटस टू लूसियस। तो देखिए यहाँ पे कौन सा इसका आंसर हो सकता है। टाइमर चल रहा है, जल्दी से सोचिए कौन सा पॉसिबल आंसर है। तो राइट आंसर है आपका ब्रूटस ब्रूटस टू लूसियस। अब क्या है कि जो ब्रूटस है वो रात भर जाग रहा है और जागते समय अपने बाग में टहल भी रहा है। टहलते समय वो आवाज लगाता है कि लूसियस जागो, लूसियस जागो, अपनी गहरी नींद से जागो। तो लूसियस क्या करता है बेचारा, वो भी अपनी नींद से जाग के ब्रूटस के पास आता है। जब ब्रूटस के पास आता है तो ब्रूटस कहता है कि जाओ टैपर लेके आओ, टैपर मीन्स मोमबत्ती, कैंडल लेके आओ और उसको मेरे स्टडी रूम में लाके जला दो, यानी कि रोशनी कर दो मेरे स्टडी रूम में, मैं कुछ स्टडी करने चाहता हूँ, इसलिए कुछ उसके लिए तुम क्या करो, कैंडल को वहां पे जाके जला दो और जब वो जल जाए तो उसकी सूचना आके मुझे दो। It must be by his death who say this and to whom. ये उसकी ही डेथ से होना चाहिए, मतलब कि यहाँ पे ये वर्ड किसने और किससे कहा। तो पहले तो हम ऑप्शन देख लेते हैं। Brutus speak his conscience, Brutus to Lucius, Lucius to Brutus या फिर नन ऑफ देम। तो आप जल्दी से पता लगा सकते हैं कि कौन सा आंसर यहाँ पे करेक्ट है। तो पहले तो मैं आपको करेक्ट आंसर बता दूं, फिर इसका मीनिंग भी बताऊंगा विद रीजन के साथ। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है, Brutus speak to his conscience, Brutus अपनी अंतर आत्मा से बात करता हुए ये बात कहता है। इसका मतलब क्या है कि ब्रूटस रात भर जाग रहा है, बगीचे में टहल रहा है और टहलते समय जब उसने सर्वेंट को आवाज लगाई तो सर्वेंट आया और उससे कहा कि जाओ मेरे स्टडी रूम में कैंडल जला दो और जब जल जाए तो मुझे आके बता देना। इसी बीच वो ब्रूटस अपने आप अपनी अंतरात्मा से बात कर रहा है। It means कि वो अपने आप में सोच रहा है कि क्या it must be, it must be by It must be by his death. क्या ये उसकी डेथ से ही हो सकेगा? यानी कि कैसियर ने, कैसियस ने ब्रूटस को ये कहा है कि अगर ये राजा बन जाता है तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो वो ब्रूटस क्या कर रहा है, उसके मन में ये भी प्लानिंग हो रहा है कि क्या Julius caesar को मरवा देना चाहिए ताकि ये चीज़ वो भविष्य में राजा ना बन पाए और प्रजा का कोई नुकसान ना हो पाए। तो इसी बात को लेके वो अपने आप से ही, अपनी अंतरात्मा से ही क्या कर रहा है, बात कर रहा है। Spurn means A option attack, B strike, C both are correct, D none of them. तो देखिए यहाँ पे कौन सा आंसर यहाँ पे करेक्ट है, इसका मतलब होता है स्ट्राइक यानी कि अटैक, आक्रमण करना। एडर मीन्स, एडर का क्या मतलब बताया गया है? एडर के लिए आपने सुना होगा यहाँ पे क्वाद वर्ड भी आया है इसमें। तो एडर किस लिए कहा जाता है बच्चों? यहाँ पे एडर का मतलब होता है, चलिए पहले तो टाइम खत्म होने का वेट करते फिर बताते। एडर को कहा गया है स्नैक, सांप। एडर का मतलब होता है सांप, snake. For whom is the word snake being said here, मतलब किसके लिए सांप वर्ड का यूज किया जा रहा है। It means कि किसको यहाँ पे स्नैक बताया गया है। ब्रूटस के लिए कहा जा रहा है कि ब्रूटस एक सांप की तरह है, Julius caesar है, लूसियस है, या इनमें से कोई नहीं है। तो आप बताइए कि कौन सा आंसर है कि यहाँ पे स्नैक किसके लिए कहा गया है। तो स्नैक यहाँ पे किसके लिए कहा जा रहा है, वो है Julius caesar के लिए। तो कहानी में क्या है कि बच्चों ब्रूटस अपने मन ही मन में सोच रहा है कि राजा अगर Julius caesar बन जाता है तो बहुत दिक्कत होगी। तो वो यहाँ पे Julius caesar की कंपेयर कर देता है कि वो एक सांप की तरह है, अगर सांप को हम पालेंगे तो सांप बड़े होके हमको ही डस लेगा। It means कि अगर Julius caesar राजा बन गया तो हमें ही नुकसान होगा। तो यहाँ पे सांप किसके लिए बताया गया है, Julius caesar के लिए, जो कि ब्रूटस अपने मन में सोच रहा है। Put a sting means give him power to freedom us, B give him power to harm us, C give him power to walk us, D none of them. Put a sting का मतलब है यहाँ पे give him power to harm us. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जैसे कि ब्रूटस ने Julius caesar को स्नैक कहा है तो उसने ये भी सोचा है कि यदि हम सांप को बड़ा होने से पहले ही कुचल दे, अगर हम उसको पहले ही कुचल देंगे तो वो हमें कभी डस नहीं पाएगा। इसका मतलब है कि जब तक सांप अपने अंडे यानी कि जन्म लेने से पहले अंडे में होता है, अगर हम अंडे को ही फोड़ दे तो सांप का मर जाएगा और उसका कोई जन्म नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे अगर हम सांप को पालेंगे, it means कि उसको बड़ा होने का मौका देंगे, तो वो बड़ा होके हमको ढस लेगा। तो पुट अ स्टिंग का मतलब भी यहाँ पे यही है कि उसको फन देना, उसको डसने की परमिशन देना। तो अगर हमने राजा बना दिया किसको, julius caesar को, तो बड़े होके वो हमको ही नुकसान पहुंचाएगा। तो यही इसका मीनिंग है पुट अ स्टिंग का मतलब कि सांप को फन दे देना, सांप को डसने का मौका दे देना। तो हम अगर उसको डसने का मौका देते हैं तो उसका मतलब होता है give him power to harm us, कि हमने उसको पावर दे दी कि वो हमको ही नुकसान करे। तो यहाँ पे यही मतलब है पुट अ स्टिंग का मतलब कि किसी को ऐसी पावर दे देना जो हमारे हित के लिए अच्छी ना हो। The abuse of greatness is when is disjoin, here abuse means. यहाँ पे अब्यूज का क्या मतलब बताया गया है, तो ये आपके सामने तीन ऑप्शन तो ये है और चौथा ऑप्शन आपका है ऑल ऑफ these. तो कौन सा करेक्ट आंसर हो सकता है यहाँ पे? तो एब्यूज का मतलब यहाँ पे ये कि पहले तो मैं इस लाइन का मतलब बता देता हूँ जो यहाँ पे लिखी हुई है, the abuse greatness is when is disjoin का मतलब है कि अगर वो राजा बन जाता है तो राजा बनते ही वो एब्यूज यानी कि हमारे को क्या करेगा, मिसयूज करेगा। राजा बनते ही जब कोई व्यक्ति महान बन जाता है, यानी कि जब कोई पैसा किसी पे बहुत सारा पैसा हो जाता है तो वो बदल भी जाता है। तो जैसे ही जैसे ही julius caesar को किंग का खिताब मिलेगा वो तुरंत ही भूल जाएगा और वो हमारे से वो क्या करेगा, मिसयूज करेगा। अब यहाँ पे अब्यूज का मतलब यही है कि using something in dishonest way, यानी कि ये सारे ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। वो मिसयूज करेगा, मिसट्रीट करेगा, डिसऑनेस्ट वे से, यानी कि गलत तरीके से हमारे संग व्यवहार भी करेगा। What is the mean by augmented? Augmented का क्या मतलब है? डिक्रीज होना, एक बी स्लो होना, सी एक्सपेंडेड होना, डी ऑल ऑफ these. तो यहाँ पे क्या मतलब हो सकता है? तो ऑगमेंटेड का मतलब होता है एक्सपेंडेड, बढ़ा देना। Brutus think of Caesar as, Brutus सोचता है कि सीजर है किसकी तरह है, डक एग की तरह है, लिजार्ड का अंडा है, नन ऑफ देम है, या सरपेंट एग है। तो यहाँ पे कौन क्या चीज है बताया गया है, तो उसने सोचा है कि ब्रूटस को बताया था कि स्नैक, तो यानी कि वो अभी सरपेंट एग है, यानी कि julius caesar अभी राजा नहीं बना है तो हम उसको राजा बनने से रोक सकते हैं। It means कि अभी सांप ने जन्म नहीं लिया है तो सांप अभी अंडे में है। तो सीजर को अभी क्या किससे बताया गया, सरपेंट एग, यानी कि अभी उसका जन्म नहीं हुआ है, तो यदि हम अंडे को ही फोड़ देंगे तो स्नैक वो बन ही नहीं पाएगा। इसका मतलब राजा को बनने से अभी हम रोक देंगे तो वो हमें नुकसान भविष्य में नहीं पहुंचाएगा। तो इसका आंसर हो गया serpent egg. What is the mean by flint? Flint का क्या मतलब है? फ्लिंट आपने पढ़ा होगा, वर्ड यूज करा होगा, देखा होगा इसमें भी। तो फ्लिंट का क्या ऑप्शन बताया, ऑप्शन क्या है? Is a stone with which to strike light, second is a type of special glass, C type of thin layer, D none of them.
तो फ्लिंट यहाँ पे किसके कहाँ पर आया था ये वर्ड, तो ये पहले तो मैं आंसर बता देता हूँ। आंसर है is a stone with which to strike light. एक प्रकार का पत्थर होता है, ऐसा पत्थर होता है कि यदि इसको हम आपस में रगड़ते हैं तो रगड़ने से स्ट्राइक यानी कि स्ट्राइक लाइट चिंगारी उत्पन्न होती है, इसका मतलब आग लग जाती है। <coughs> तो इसका मतलब ये है कि जो फ्लिंट है वो एक प्रकार की माचिस है। पुराने जमाने में माचिस नहीं हुआ करती थी तो आग जलाने के लिए फ्लिंट यानी कि पत्थर का यूज करते थे, जिससे कि चिंगारी को उत्पन्न करके आग लगाई जाती थी। अब ये फ्लिंट यहाँ पे कहाँ पे आया था, तो मैं आपको कहानी बता दूं कि जब वो ब्रूटस लूसियस से कहता है कि मोमबत्ती जाकर ले आओ और उसको मेरे स्टडी रूम में लगा दो जला के, तो जब वो स्टडी रूम में जाता है तो जाने के लिए जब मोमबत्ती जलाता है तो माचिस नहीं थी, तो वहां पे फ्लिंट पड़ा हुआ था, पत्थर पड़ा हुए थे, तो पत्थर से वो आपस में रगड़ के उससे आग उत्पन्न करके उस मोमबत्ती को जला देता है। तो यहाँ पे वहां ये वर्ड फ्लिंट वहां पे यूज हुआ था। Who found letter, letter पत्र किसको मिला? सीजर को मिला था, कैसियस को मिला था, ब्रूटस को मिला था, या फिर मिला था लूसियस को? किसको लेटर प्राप्त हुआ था और क्या था लेटर में, वो तो हम बात को समझेंगे। पहले तो हम ये पता लगाते हैं लेटर किसको मिला। तो सबसे पहले लेटर मिला था किसको? लूसियस को। अब कब मिला था? जब वो उसके स्टडी रूम में कैंडल जलाने गया था, तो जहाँ पे फ्लिंट पड़ा हुए थे वहां पे एक उसको लेटर भी वहां पे दिखा, जिसको उसने खोला नहीं और लाके किसको दे दिया? ब्रूटस को। आइट्स ऑफ मार्च का मतलब क्या है? आइट्स ऑफ मार्च बताया गया है 15 मार्च के लिए, मंथ ऑफ मार्च के लिए, 30 मार्च के लिए, या फिर नन ऑफ देम। तो आइट्स ऑफ मार्च किसके लिए कहा गया है? 15 मार्च के लिए, 15 तारीख को कहा जाता है आइट्स ऑफ मार्च, यानी कि हाफ ऑफ मार्च का महीने को भी कह सकते हैं आप। Who gave warning about Ides of March, किसने चेतावनी दी थी 15 मार्च के लिए? तो चेतावनी किसने दी थी? Julius caesar को किसी ने चेतावनी दी थी कि 15 मार्च तुम्हारे लिए अच्छा नहीं साबित होगा, तुम बचकर रहना। तो लूसियस ने दी थी, ब्रूटस ने दी थी, सुसेयर ने दी थी, या नन ऑफ देम दी थी। तो चलिए आप मेरे संग बुक लग के जरूर बैठा करिए बच्चों, बुक में सब कुछ लिखा होता है और आपका पढ़ा हुआ भी होता है, तो आपको वो करने में आसानी होती है। तो देखिए आपको वहाँ पे मिल भी जाएगा। तो आइट्स ऑफ मार्च की चेतावनी किसने, आइट्स ऑफ मार्च को जो वार्निंग दी थी वो किसने दी थी? सुसेयर ने दी थी। और को कल ही वो दिन था आइट्स ऑफ मार्च, यानी कि 15 मार्च का दिन आने वाला भी जो है। What would have been written in the letter that Brutus had received? जो लेटर लूसियस ने ब्रूटस को लाके दिया उसमें क्या लिखा हुआ था?
ब्रूटस दो स्लीप, मतलब ये तीन बातें मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे तीन ऑप्शन आपके पास है। क्या ये तीनों बातें लिखी हुई थी या उनमें से कोई एक बात थी? तो कौन सी बात थी? तो लेटर में ये सब कुछ लिखा हुआ था। ब्रूटस दो स्लीप मतलब ब्रूटस सोना नहीं, खुद को मतलब जागे रखना, shall Rome etcetera speak strike Brutus तो स्लीप, मतलब उस पत्र में ये लिखा था कि ब्रूटस तुम्हें सोना नहीं है, तुम्हें ध्यान रखना है कि तुम्हें कहीं Julius caesar राजा ना बन जाए, मतलब ये तमाम बातें उसके मन में कैसियस ने भर रखी थी। तो यही सब कुछ लेटर लिखा था। और एक्चुअल में आपको बता दूं ये लेटर कैसियस ने ही रखवाया था उसको भड़काने के लिए। कैसियस क्या करता था, डिफरेंट डिफरेंट लेटर उसको मिलते थे लेकिन अलग अलग राइटिंग में मिलते थे, तो उसे पता भी नहीं चलता था ये लेटर किसने लिखा। तो ये उसकी एक, एक प्लानिंग भी थी कि वो अपनी प्लानिंग में सक्सेस हो जाए कि ब्रूटस को अपने साथ मिला सके ताकि वो Julius caesar की हत्या करवा सके। तो ये लेटर उसी ने रखवाया था और ब्रूटस ने जब लेटर पढ़ा तो वो पढ़ के और भी थोड़ा भड़क जाता है, किसके लिए, Julius caesar के लिए, कि रात को सोना नहीं है, जागते रहो, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि तुम्हें सोचना है कि Julius caesar किस तरह से राजा ना बन पाए। तो आंसर यहाँ पे क्या है, ऑल ऑफ these. इंस्टिगेशंस का मतलब क्या है यहाँ पे, टू इंसाइट, प्रोवोकेशन, एक्साइटमेंट या फिर ऑल ऑफ these. तो इसका मतलब यहाँ पे क्या था बच्चों, इन्वेस्टिगेशन का मतलब होता है एक्साइटमेंट, किसी को उत्तेजित करना, उकसाना। तो यहाँ पे उकसाने का मतलब तीनों से है, तो तीनों ही वर्ड सेम सिमिलर वर्ड है। Shall Rome stand under one man away, here away means, क्या रोम जो होगा वो एक ही आदमी के डर से ही खड़ा रहेगा, मतलब एक आदमी डरा के क्या उसको राज कर पाएगा? तो यहाँ पे अवे एव का क्या मतलब है, बहादुर, skill, fear, none of this. तो मैंने ही आंसर बता दिया बच्चों, ध्यान दीजिएगा, मैंने अभी जो बोला था उसी में आंसर है। तो एव का मतलब क्या होता है, फियर, डर। इसका मतलब ये है कि वो सोच रहा है कि अगर राजा वो बन जाता है तो क्या वो, मतलब Julius caesar जो एक उसके डर के कारण ही प्रजा क्या वहां पे डरी रहेगी हमेशा, मतलब कि हमेशा वो ही उस पर राज कर पाएगा प्रजा पे। Who are the Brutus ancestors, Brutus के जो पूर्वज थे वो कौन-कौन थे, उनके क्या नाम थे, लूसियस, जूनियस, ब्रूटस या फिर ऑल ऑफ these. तो देखिए यहाँ पे अगर थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है तो यहाँ पे तो पहले मैं आपको टाइम देता हूँ, फिर आप उसका आंसर सोचिए। और यहाँ पे टेक्स्ट बुक में लिखा हुआ भी है, आप वहाँ जाके देखेंगे तो तीन नाम आपको दिखाई पड़ेंगे, लूसियस, जूनियस और ब्रूटस। तो ये तीनों नाम जो है उनके पूर्वजों के हैं, अभी प्रेजेंट वो नहीं है लूसियस की सर्वेंट है, उनके पूर्वजों के नाम है। तो यहाँ पे ये ब्रूटस एंसेस्टर्स जो है वो तीनों ही नाम बताए पूर्वजों के हैं।
Who drove Tarquin out of Rome, किसको बाहर निकाला, मतलब सॉरी किसने टर्किन को रोम से बाहर निकाला। टर्किन एक राजा हुआ करता था जो रोम पे राज करता था और उसको दुखी करता था, तो उनको बाहर किसने करा था? ब्रूटस ने, ब्रूटस के एंसेस्टर्स जो पूर्वज थे उन्होंने, बोथ ऑफ देम दोनों ने, या नन ऑफ देम। तो कौन सा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो सकता है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ब्रूटस एंसेस्टर्स, यानी कि जो टर्किन था वो एक राजा था और उसको प्रजा पसंद नहीं करती थी, तो उसको किसने बाहर निकलवाया था? ब्रूटस के एंसेस्टर्स ने उसको राजा को वहां से भगा दिया था। तो बच्चों यहाँ पे अभी कुछ ही क्वेश्चंस हो पाए हैं, तो चलिए आपको मैं अगले वीडियो में आईसी के आगे के क्वेश्चंस कराने वाला हूँ। तो आप यहाँ पे चैनल पे बने रहिए और मैं आपसे ये भी प्रॉमिस करता हूँ कि आप mcq क्वेश्चन तो करेंगे ही करेंगे, साथ के साथ चैप्टर की समरी भी समझने में आसानी होगी ताकि आपको क्वेश्चन आंसर करने में भी हेल्प हो सके। तो चलिए मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you very much.